नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपको आज एक ऐसी जानकारी देने वाला हूं जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है। दोस्तों मैं आपको आज बताऊंगा ऐसी चीज़ जो आपको एग्ज़ाम में या फिर आपके इंटरव्यू में ये सवाल ऐसे पूछा जाता है कि ईमेल के अंदर CC और BCC क्या होते हैं। हो सकता है आपको उसका फुल फॉर्म तो मालूम हो, लेकिन उसका वो क्या कार्य करता है ये आपको ना पता हो। तो फुल फॉर्म के साथ में उसका कार्य क्या होता है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों यदि आपको भी जानना है तो वीडियो के साथ शुरू से लेकर अंत तक बने रहेगा। तो दोस्तों मैं हूं प्रकाश चौबे और आप देख रहे हैं हमारा चैनल Choubey Ji Technical. तो चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए, हम अपने जीमेल वाला जो ऐप होता है ना, ये ऐप, इसके अंदर हम इसके अंदर आते हैं और किसी को ईमेल जब भेजना होता है तो मान लीजिए हम यहाँ पर आ गए, ईमेल भेजना है, तो ईमेल भेजने के लिए हमें यहाँ पे कंपोज इसके ऊपर क्लिक करना होता है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो फिर आपको क्या होता है, आपसे पूछा जाता है कि आप किसको ईमेल भेजना चाहते हो, ठीक है। एंड सब्जेक्ट लिखना होता है और कंपोज ईमेल लिखना होता है। लेकिन आपने ध्यान दिया होगा कि टू के यहाँ पे टू है लिखा हुआ है, टू देखिए यहाँ पे टू लिखा हुआ है और टू जहाँ लिखा उसके आगे एक तीर का निशान है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं एंड क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको दो ऑप्शन खोल कर नजर आते हैं, CC और BCC. ये दोस्तों कई बार आपसे इंटरव्यू में या फिर आपसे किसी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि CC का कार्य क्या होता है या फिर BCC का कार्य क्या होता है, फिर CC और BCC का फुल फॉर्म क्या होता है। तो फुल फॉर्म तो लगभग सबको पता है, मतलब लगभग अधिक लोगों को पता है, किसी को नहीं पता बता देता हूँ, और जिसको नहीं पता उसको मैं बता देता हूँ। CC का मतलब कार्बन कॉपी होता है और BCC का मतलब ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है। तो CC मतलब कार्बन कॉपी और BCC मतलब ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ठीक है। तो फुल फॉर्म ये हो गया, बट इसे कार्य क्या होता है देखिए, हम ये क्या करते हैं, टू मतलब हम किसको डायरेक्ट ईमेल भेजना चाहते हैं, जिसको हम डायरेक्ट टू में ईमेल भेजना चाहते हैं उसकी ईमेल आईडी यहाँ पे हमें दर्ज करनी होती है, ठीक है। एंड दोस्तों ऐसे लोग जिसको मतलब हमें कार्बन कॉपी भेजनी होती है उसको उसकी ईमेल आईडी हम इसमें डालते हैं, मतलब सेम टू सेम उसके पास ईमेल वो भी वो भी जाती है, ठीक है। एंड BCC का अर्थ होता है ब्लाइंड कार्बन कॉपी। अब यहाँ पर कहने करती है, जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर भेजते हैं एंड इस ईमेल आईडी को दर्ज करके यहाँ पे नीचे इसके ऊपर क्लिक करूंगा नेम के ऊपर, तो अपने आप यहाँ पर सिलेक्ट हो जाएगी। तो टू में ये कोई है सूर्य भाई और इनको ईमेल भेजनी है, और CC में हम रख देते हैं किसी को, जैसे कि एक और ईमेल आईडी है उस पर हम भेज देते हैं, ये एक ईमेल आईडी है इनको CC में इनको रख दिया, और BCC में किसी और को रख देते हैं जैसे कि, और दोस्तों BCC में एक और ईमेल आईडी डाल दी जिसको भेजना है, उनकी भी यहाँ पर मैंने सिलेक्ट कर ली। अब दोस्तों तीन जनों की मैंने ईमेल आईडी मतलब तीन ईमेल आईडी यहाँ पर सिलेक्ट की है, एक टू में जिनको मुझे ईमेल भेजनी है और एक CC में जिसको मुझे मतलब ईमेल भेजनी है, कार्बन कॉपी भेजनी है इनको, एंड एक BCC यानी कि यहाँ पर ब्लाइंड कार्बन कॉपी भेजनी है। अब इसका अर्थ क्या हुआ, यहाँ पर सिंपल सी बात है कि ये टू वाला है, यदि मैं इसको ईमेल भेजता हूँ साथ में CC वाले को भेजता हूँ तो क्या होगा ना कि, और साथ में BCC, ये तीनों एक साथ करता हूँ तो क्या होगा कि सबके पास ईमेल चली जाएगी, इसके पास भी चली जाएगी, इसके पास चली जाएगी, भेजने वाला ये बंदा है, ठीक है। तो जो भेजने वाला है ये है और प्राप्त करने वाला ये है और ये है।
ये दोनों प्राप्त करेंगे। लेकिन दोस्तों क्या होगा ना कि ये BCC वाला जो है ना, इसको केवल जानकारी किसकी होगी, इसको जानकारी ये होगी कि इसको मतलब किसने भेजा है, मतलब टू वाले की जानकारी इसके पास चली जाएगी, मतलब टू वाला ईमेल आईडी आ जाएगी इसके पास, टू वाले की, और प्लस CC वाले की भी ईमेल आईडी इसके पास आ जाएगी कि मतलब CC करके भी इस ईमेल को किसी को भेजा गया है, मतलब इस बंदे को भेजा गया है, इसके पास जानकारी चली जाएगी, मतलब BCC वाले के पास। लेकिन दोस्तों यहाँ पर CC वाले के पास ये जानकारी नहीं जाएगी कि किसी BCC, मतलब BCC की जानकारी नहीं जाएगी, मतलब इस ईमेल आईडी वाले को इस ईमेल आईडी की जानकारी नहीं जाएगी इसके पास, लेकिन इसके पास थर्ड वाले के पास दूसरे की जानकारी चली जाएगी, प्लस इसकी भी चली जाएगी। भेजने वाले की जानकारी तो सबके पास जाएगी, लेकिन जो बीच वाला है ना कार्बन कॉपी वाला, इसकी जानकारी BCC वाले के पास जाएगी, लेकिन BCC इसकी जानकारी इसके पास नहीं जाएगी। ठीक है, तो इस बात को आपको ध्यान देना। जैसा मान लीजिए अब सब्जेक्ट में लिखता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर हम लिख देते हैं सब्जेक्ट में कुछ भी, एंड यहाँ पर सब्जेक्ट में मैंने लिख दिया एंड इसको मैंने ऐसे लिख दिया, ये ठीक ऐसे लिख दिया। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए आपने ध्यान से देखिएगा, ये ये अलग ईमेल आईडी है, देखिए लोगो देख लीजिए और ये देख लीजिए और ये देख लीजिए। तो क्या हुआ, अब मैं इसको सेंड करता हूँ, जैसे सेंड पे क्लिक कर दो करता हूँ, यहाँ पर हम सेंड वाले हैं, तो हमने भेजा है इस ईमेल आईडी से भेजा है, और किसको किसको भेजा था वो आप देख सकते हैं, आपको मैं दिखा देता हूँ। चलिए यहाँ पर देखिए, ये जो ईमेल आईडी मैंने खोली है वो CC वाली है, मतलब CC CC के अंदर इस ईमेल आईडी को सिलेक्ट किया गया था। तो मैं यहाँ पे देखता हूँ ईमेल आई है मेरे पास, यहाँ पर ईमेल आई, इसको मैं ओपन करता हूँ और ओपन करता हूँ तो मेरे पास ये देखिए मैसेज आ चुका है। और मैसेज आने के बाद इसको मैं एक बार इस पर क्लिक करता हूँ, इस वाले के ऊपर, एंड जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे ना तो क्या होगा, टू वाले की जानकारी आ गई कि भेजने वाला कौन है, ठीक है, और प्राप्त करने वाला कौन है, मतलब मैं यहाँ पर इसकी जानकारी है, CC की जानकारी। लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात, यहाँ BCC, मतलब BCC में किसी को भी सिलेक्ट किया गया था उसकी जानकारी यहाँ पर नहीं है, ठीक है, कि BCC में किसको भेजा गया था। लेकिन BCC में जिसको पास भेजा गया था उसकी मेल आईडी यहाँ पे मैं ओपन करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर देखिए दोस्तों थर्ड नंबर यानी कि BCC वाले के पास भी ईमेल गई है। और मैं इसको ओपन करता हूँ, इसके पास भी सेम ही ईमेल आई होगी, लेकिन दोस्तों इस, इस बंदे को जानकारी होगी कि CC यानी कार्बन कॉपी किसको भेजी गई है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ इसके ऊपर, यहाँ पर देखिए मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे, क्लिक करते हैं यहाँ पे देखिए सारी जानकारी आ गई, BCC प्लस CC और टू। तो सिंपल सी बात है, BCC वाले को सबकी जानकारी है कि ब्लाइंड कार्बन कॉपी है, लेकिन CC कार्बन कॉपी की जानकारी मतलब CC वाले को कार्बन कॉपी वाले को जानकारी ये नहीं होगी कि BCC में किसको भेजा गया है, ठीक है। तो दोस्तों ये मैनेजर और मतलब एम्प्लॉय और बॉस को ऐसे मैसेज भेजने के लिए ऐसे सब ट्राई किया जाता है कि मतलब जो मान लीजिए कोई एम्प्लॉय है वो किसी क्लाइंट को ऐसे भेज रहा है इस कार्बन कॉपी, और बॉस को भी ईमेल की जानकारी देना चाहता है कि इस कार्बन कॉपी इस क्लाइंट को भी भेजा गया है, ठीक है, इसलिए सारी चीज़ों की जानकारी मतलब ऐसे भरी जाती है। तो दोस्तों आपको इस वीडियो में मैंने बता दिया कि ईमेल ईमेल के अंदर CC और BCC क्या होता है। तो दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।